Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको इस वीडियो के थंबनेल से भी पता लग गया होगा कि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं brand YouTube channel के बारे में। तो brand YouTube channel बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? तो फ्रेंड्स, जब भी हम अपने यूट्यूब चैनल को एक ईमेल आईडी से दूसरी ईमेल आईडी पर ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उस केस में हमारा जो यूट्यूब चैनल है वो एक brand YouTube channel होना चाहिए, मतलब हमारा अकाउंट एक brand account होना चाहिए, तभी हम उसको ईजिली एक ईमेल आईडी से दूसरी ईमेल आईडी पर शिफ्ट कर पाएंगे। ये कैसे पता लगाते हैं कि हमारा चैनल brand account है या नहीं, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और साथ में ही आपके जो सब्सक्राइबर्स हैं, जो भी आपके चैनल पे लाइक्स, कमेंट्स, मतलब जो भी आपका करंट यूट्यूब चैनल है वो एज it is उठकर पूरा brand account में कन्वर्ट हो जाएगा, उसमें कुछ भी चेंजेस नहीं होगा। तो उसकी बिल्कुल भी टेंशन मत लेना कि अगर हम brand account में कन्वर्ट करेंगे तो हमारे चैनल में कुछ लॉस हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। मैं आपको सारा स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा। इस वीडियो में मैं आपको पूरा अच्छे से सिखाऊंगा कि कैसे आप एक brand YouTube channel क्रिएट कर सकते हैं, मतलब या फिर अपने करंट यूट्यूब चैनल को आप brand account में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। सारी फुल डिटेल मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि अगर आप स्किप करेंगे तो आपसे कोई ना कोई स्टेप ज़रूर मिस होगा, और अगर स्टेप मिस हुआ तो फिर आप ये brand account में कन्वर्ट नहीं कर पाएंगे। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैंने youtube.com open किया हुआ है क्रोम ब्राउज़र के अंदर। तो आपको भी ऐसे ही ओपन करना है और जो भी मैं स्टेप बताऊंगा उसे ध्यान से आपको देखना है। हर एक स्टेप बहुत काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसमें मैं सबसे पहले आपको ये चेक करना बता देता हूँ कि आपको पता कैसे लगेगा कि आपका अकाउंट brand account है या नहीं है। आपको कैसे पता लगेगा कि आपका जो यूट्यूब चैनल है वो पहले से ही brand account में कन्वर्टेड है या नहीं है। तो उसके लिए हमें यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर में अपना जो चैनल का आइकन आएगा हमारा, हमें इसके ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है फोर्थ नंबर पे स्विच अकाउंट का, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस ईमेल आईडी पे आईडी पे केवल एक ही यूट्यूब चैनल बना हुआ है जो यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कोई और यूट्यूब चैनल यहाँ पे नहीं बना हुआ, इसका मतलब ये एक brand account नहीं है। और भी तरीका है इसको चेक करने का, वो भी मैं आपको बताऊंगा। और ये एक डमी चैनल है, मैंने आपको सिखाने के लिए बनाया है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें अभी क्या करना है, दोबारा से इस आइकन के ऊपर क्लिक करना है।
ठीक है, और यहाँ पे हमें यूट्यूब स्टूडियो का एक ऑप्शन दिखाई देगा, हमें इसके अंदर जाना है। तो यूट्यूब स्टूडियो इस तरीके से खुल जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे नीचे सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको फोर्थ नंबर पे परमिशंस का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें यहाँ पे कोई भी ऑप्शन शो नहीं हो रहे हैं। अगर ये एक brand account होता तो यहाँ पे मैनेज परमिशन और मूव परमिशन का ऑप्शन होता, तो वो यहाँ पे नहीं है। तो इसका मतलब है ये एक brand account नहीं है, हमें इसे brand account में कन्वर्ट करना पड़ेगा अपने यूट्यूब चैनल को। तो वो कैसे करना है, यहाँ से इसे क्लोज कर देंगे, ठीक है, और वापस अपने your channel के ऊपर आ जाएंगे इस पर क्लिक करके। और यहाँ पे हमें दोबारा से अपने इस आइकन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे हमें स्विच अकाउंट के ऊपर जाना है। ध्यान से आपको इन सारे स्टेप्स को देखना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा व्यू ऑल चैनल्स का, हमें इसके ऊपर क्लिक करना है। इस पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्रिएट ए चैनल का ऑप्शन मिल गया है। तो यहाँ पे हमें क्रिएट ए चैनल के ऊपर क्लिक करना है। तो हम यहाँ पे सेम नाम रखेंगे जो हमारे चैनल का नाम है, ठीक है, मैंने आपको समझाने के लिए बनाया हुआ है, ठीक है, ये मैंने वही नाम यहाँ पे डाल दिया है। उसके बाद I understand इस वाले के टिक कर देना है इसको और यहाँ पे आपको क्रिएट पे क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये चैनल क्रिएट हो गया है एक और। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, हमें इस आइकन के ऊपर क्लिक करना है इस साइड में और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे स्विच अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अब ये दो चैनल शो हो रहे हैं क्योंकि एक चैनल अभी हमने बना दिया है और एक हमारा पहले से था, ठीक है। मैंने इसको डिफ्रेंशिएट करने के लिए यहाँ लोगो लगाया हुआ है, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं ये लोगो वाला हमारा पुराना चैनल था, हम इस पुराने चैनल को इस नए वाले चैनल पे शिफ्ट करेंगे, इसको एक brand account बनाएंगे। तो हमें सबसे पहले अब क्या करना है, अब हमें अपने पुराने वाले चैनल के ऊपर जाना है। ध्यान से देखना है आपको इसको, हमें पुराने वाले चैनल के ऊपर क्लिक करना है, स्विच करना है। तो यहाँ पे हमें your channel के ऊपर क्लिक करना है। ये पुराना वाला चैनल खुल गया हमारा। उसके बाद दोबारा हमें इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से हमें यूट्यूब स्टूडियो के अंदर जाना है। उसके बाद हमें यहाँ पे लेफ्ट साइड में सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, हमें उस सेटिंग्स वाले ऑप्शन के ऊपर जाना है और यहाँ पे हमें सेकंड ऑप्शन चैनल के ऊपर जाना है और यहाँ पे हमें एडवांस सेटिंग्स का सेकंड नंबर पे जो ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक करना है और नीचे स्क्रॉल करके हमें यहाँ पे अदर सेटिंग्स के अंदर आपको मिलेगा मैनेज यूट्यूब अकाउंट, इसके ऊपर हमें क्लिक कर देना है। इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पे लेफ्ट साइड में काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे और हमें लास्ट एक ऑप्शन मिलेगा एडवांस सेटिंग्स का, हमें इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे हमें एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा मूव चैनल में, move channel to a brand account, तो हमें इसके ऊपर क्लिक करना है।
तो उसके ऊपर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इस तरीके से यहाँ पे आ जाएगा choose an account to move this channel to, मतलब हमारा जो ये पुराना वाला चैनल है हम इसको मूव करने चाहते हैं अपने एक नए चैनल पे जो हमने अभी बनाया है, ठीक है। तो हमें इसे यहाँ पे रिप्लेस दे रखा है, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे लिखा भी आ रहा है डिलीट this channel, कौन सा चैनल हमारा डिलीट होगा जो हमने अभी अभी बनाया है, ये आप देख सकते हैं, इसमें लोगो नहीं लगा हुआ, ये हमने अभी अभी बनाया था, ठीक है। तो यहाँ पे दे रखा है कि इसका जो भी इंक्लूडिंग वीडियो, सब्सक्राइबर, लाइक्स जो भी हैं वो सारे डिलीट हो जाएंगे। तो ये हमारे काम का नहीं है, ये तो हमने अभी बनाया था जस्ट उसको brand account में कन्वर्ट करने के लिए। तो यहाँ पे हमें I understand पे क्लिक करना है, डिलीट हो जाए हमें इससे कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे हमें डिलीट चैनल के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद ये हमसे बोल रहा है कि हमारा जो भी ये चैनल है वो उसके ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। Are you want to sure that you want to move and update your channel, ठीक है। तो हमें यहाँ पे सिंपल मूव चैनल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे नीचे लिखा आ गया कि सक्सेसफुली मूव हो गया, इट में अप टू टेन मिनट्स तक का समय ले सकता है, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर में एक बार मैं फिर से आपको दिखा देता हूँ, स्विच अकाउंट पे क्लिक करना है। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो चैनल था वो हमारा नीचे मूव हो चुका है दूसरे चैनल पे, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब ये हमारा सारा जो है वो हमारा जो हमने अभी नया अकाउंट बनाया था उसके ऊपर मूव हो गया है। तो हमने जो ये मूव नया अकाउंट बनाया था इसको ओपन कर लेना है और यहाँ पे दोबारा से क्लिक करके हमें यूट्यूब स्टूडियो के अंदर जाना है। तो आप देख सकते हैं एक नए चैनल की तरह हमें ट्रीट कर रहा है कि जब हम अपना पहली बार बनाते हैं अकाउंट तो इसी तरीके से दिखाता है। तो यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं अभी एक brand account में कन्वर्ट हो गया है, जो हमने नया बनाया था उस पर ये कन्वर्ट हो गया। यहाँ पे हमें सेटिंग्स के अंदर जाना है और उसके बाद हमें यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन परमिशंस के अंदर जाना है। तो आप देख सकते हैं अब यहाँ पे वो दोनों ऑप्शन आ गए हैं, मैनेज परमिशन और मूव परमिशन का, जो हम यूज़ कर सकते हैं जब हमें अपने जो यूट्यूब चैनल है, अब हम आसानी से इस यूट्यूब चैनल को एक ईमेल आईडी से दूसरी ईमेल आईडी पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर वो भी आपको सीखना है तो उसके ऊपर मैं जल्दी से वीडियो लेकर आऊँगा। तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें इस वीडियो को अगर पसंद आई हो तो। तो इस तरीके से आप अपने यूट्यूब चैनल को brand account में कन्वर्ट कर सकते हैं, उसे brand YouTube channel बना सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब आपने ये अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपना जो यूट्यूब चैनल है, करंट यूट्यूब चैनल है, उसको कैसे तो चेक कर सकते हैं कि वो brand account है या नहीं, और उसके बाद उसे अगर वो brand account नहीं है तो उसे कैसे brand account में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.